प्रशांत महासागर में मौझूद छोटा सा द्वीप है गौम इसका कुल इलाका 541 वर्ग किलोमेटर है यानि यू समझ लीजे कि शिकागो के बराबर है गौम हमारी सरद से लगभग 7000 किलोमेटर दूर अमेरिका का ये छोटा सा द्वीप हमेशा से ही चीन और नॉर्थ कोरिया पर अमेरिका की तरफ से नजर रखने का एक एहम केंद्र रहा है गौम के एक चौधाई हिस्से में अमेरिका का मिलिटरी बेस कैम्प है गौम में अमेरिकी सामरिक बंबर्शक विमानों के ठिकाने है लेकिन इससे भी बड़ी बात ये कि चीन की साज़िशों को रोकने के लिए अमेरिका ने यहां तीन पौजों को तैनात किया हुआ है चीन को इसी से एतराज है चीन को लगता है कि बीजिंग पर पहला बार गौम से ही होगा इसकी वज़ह भी है चीन से गौम की दूरी करीब 4700 किलोमेटर है लेकिन गौम में अमेरिका ने इतना बारूज जमा किया हुआ है जिससे कई हफ़तों तक चीन से जंग लड़ी जा सकती है चीन दावा करता है कि उसके पास ऐसी मिसाईले है जो बीजिंग से गौम को निशाना बना सकती है अमेरिका को भी पता है कि चीन की GF-26 बलिस्टिक मिसाईल भी गौम को तहस नहस कर सकती है क्योंकि चीन की इस मिसाईल की रेंज 5500 किलोमेटर तक है वैसे अमेरिका ने गौम में 2013 से ही एर डिफेंस सिस्टम की सैनाती की हुई है जिस तरह से साउथ चाइना सी में दो महीने से हालात है और जिस तरह चीन लगातार धंकियां देता रहता है वो जिंपिंग के शागिर्दों के मन्सूबों का इशारा दे रही है यही वज़ा है कि अमेरिका ने गौम से ही चीन पर भारूद बर्ताने की तैयारी शुरू कर दी है इतना ही नहीं 25 सतंबर तक चलने वाली इस एक्सरसाइज में आस्ट्रेलिया, जापान और साउथ पोरिया की पॉज भी अमेरिका से कंधे से कंधा मिला कर चल रही है